नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Abhinav Singh और trickशाला में आप सभी का स्वागत है। और आज कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस पर बात करने वाला हूं जो एग्जाम्स में बार-बार पूछे जाते हैं। संख्याओं के योग के बीच वाली संख्या ज्ञात करना ऐसे आता है। अब ये सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, मतलब किसी एक के लिए नहीं, सबके लिए। तो मैं संपूर्ण मैथ पढ़ा रहा हूँ, आपको समझ लेना। जैसे ये क्वेश्चन है कि तीन क्रमागत सम संख्याओं का योग 24 है, तो ठीक बीच वाली संख्या बताओ। तो 24 को कर दो 3 से डिवाइड। ध्यान रहे ये जो 3 है यहाँ पे देखना कि सम है कि विषम है। अगर ये विषम है दोस्तों तो सीधा आठ तिरिक चौबीस आठ आ जाएगा यहाँ पे, तो बीच वाली पूछ रहा था 8 ही आपका बीच वाला आंसर हो जाएगा। जब यहाँ विषम हो तो बीच वाली संख्या आती है डिवाइड करने पर। इसके पहले अगर पूछे सम पूछ रहा है, इसके पहले 6 होगा, इसके पहले 10 होगा, है ना। आगे देखते हैं, जैसे ये है 5 क्रमागत सम संख्याओं का योग 80 है, तो कितने संख्याओं का? 5। तो 5 है तो विषम है, विषम है तो बीच वाली संख्या आएगी 16 पंचे 80, तो 16 बीच वाली है। पूछ क्या रहा है सबसे छोटी, तो इसके पहले आएगा 14, इसके भी पहले आएगा 12, तो सबसे छोटी ये 12 आपका आंसर हो जाएगा। बड़ी पूछता तो इसके ऊपर चले जाते 18 और 20, है ना। ऐसे आगे देखते हैं, 5 क्रमागत विषम संख्याओं का योग 145 है। वही फर-, वही रूल इसमें भी लगेगा, चाहे यहाँ सम हो चाहे विषम हो। तो 145 को हम 5 से जब डिवाइड करेंगे तो 5 क्या है, विषम है, तो इसका मतलब है 5 दूना 10, 5 नवा पैंतालीस, 29 जो है बीच वाली संख्या हो जाएगी। और सबसे छोटी पूछ रहा है तो इसके पहले आ जाएगा 27, इसके पहले आ जाएगा 25, तो 25 क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा, है ना। आगे देखते हैं, जैसे अब देखो यहाँ पे आ गया 6, 6 क्रमागत सम संख्याओं को 102 है, तो यहाँ पे जब 102 लिखोगे बटे 6, अब देखो ये सम है, अभी तक विषम होता था, जब विषम हो तो बीच वाली संख्या आ जाती है, लेकिन अभी बीच वाली नहीं आएगी। कैसे, देखो 6 से जब डिवाइड करोगे तो क्या आ जाएगा, 6 कब 6 और बचेगा 4 2 6 सत्ते बयालीस, तो 17 आ गया। पूछा है सम संख्या, आया है 17, 17 तो विषम है, तो इसके लिए ये बीच वाली संख्या तो भी आती है, लेकिन इसके पहले 16 और इसके पहले 18। भाई सम पूछ रहा है ना, अब पूछ क्या रहा है सबसे छोटी, तो इसके पहले हो जाएगा 14, इसके पहले हो जाएगा 12, तो 12 सबसे छोटी आपकी संख्या हो जाएगी। भाई 3 इधर 3 इधर भी हो जाएगा 18, 20 और 22, इस तरह से इसको लगा लेंगे। ये वाला देखते हैं, 6 क्रमागत विषम संख्याओं का योग 180 है, तो चौथी संख्या ज्ञात करें। तो देखो 180 के डिवाइड कर दो 6 से, विषम संख्या है लेकिन ये सम है जिससे हम डिवाइड कर रहे हैं, तो छः तीन अठारह तीस आ गया। भाई 30 तो विषम है नहीं, जिसका मतलब इसके पहले 29 रहा होगा, इसके पहले बाद 31 रहा होगा। पूछ कर चौथी, तो इसके पहले 27 और इसके पहले 25, 1 2 3 4, चौथी है 31, 31 आपका आंसर हो जाएगा। इस तरह से इसको सॉल्व कर लेंगे। अब ये है आपका होमवर्क के लिए, इसको कमेंट में आप सब बताओ चार क्रमागत सम संख्याओं का योग छत्तीस है तो तीसरी संख्या ज्ञात कीजिए। तो ये सब क्वेश्चंस हैं तो बड़े सिंपल, लेकिन एग्जाम में आते रहते हैं, तो ये भी आपको पता होना चाहिए, इसलिए इसको एक अलग सा, एक अलग टॉपिक ही है ये, तो इसको हमने बता दिया आपको, ठीक है। अब आगे कुछ न कुछ लाता रहूँगा मैं, अब आगे किस टॉपिक पे चाहिए आप लोग कमेंट में बताना, तो उस पर मैं वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। पहले ये सब क्वेश्चंस जो number system से रिलेटेड है इसको सोच रहा हूँ कंप्लीट कर दूँ, उसके बाद मैं जैसे कंपाउंड इंटरेस्ट भी आपको बता चुका हूँ, सिंपल इंटरेस्ट भी बता चुका हूँ, आगे भी बहुत कुछ अभी बताने का बाकी है। तो बस, तो जो लोग नए हो तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करना, घंटी भी दबाना और इस वीडियो को शेयर भी ज़रूर किया करो। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।